Gopalganj में इंटरमीडिएट बोर्ड की परीक्षा में केंद्र के बाहर जमकर बवाल हुआ। पुलिस को स्थिति नियंत्रण करने के लिए लाठियाँ भी चटकानी पड़ी। मामला नगर थाना के पास वीएम इंटर कॉलेज के परीक्षा केंद्र का है। बताया जाता है कि परीक्षा केंद्र पर प्रथम पाली की परीक्षा की एंट्री के समय खत्म हो गया था। उसके बाद छात्र छात्राएँ शहर में जाम होने की वजह से लेट पहुँचे ने की दुहाई देने लगे। केंद्राधीक्षक ने जब प्रवेश नहीं दिया तो पुलिस की मौजूदगी में गेट पर चढ़कर परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने लगे, जिसके बाद जमकर हंगामा हुआ। पुलिस को भी लाठी चटकानी पड़ी। फिलहाल छात्र को आप देख रहे होंगे किस तरह से बाउंड्री पर चढ़कर वो लोग अंदर घुसने का प्रयास कर रहे हैं। इस दौरान इन्हें रोकने के लिए पुलिस को भी बल प्रयोग करना पड़ा है। फिलहाल पुलिस उन्हें वहाँ से खदेड़ दी है। Gopalganj के डीएम मकसूद आलम के द्वारा जनता दरबार लगाकर लोगों की समस्याएँ सुनी गई।
कान, नाक एवं गला की समस्या से है परेशान तो डॉक्टर अभिषेक कुमार है बेहतर समाधान। ईएनटी सर्जन डॉक्टर अभिषेक कुमार नई तकनीक से दे रहे हैं बेहतरीन सेवाएँ। संपर्क करें दवाई वाला मेडिकल डॉक्टर कौशल्या चौक से 10 मीटर पश्चिम, थावे रोड, Gopalganj.
इस दौरान कई लोग अपनी अपनी समस्या लेकर जिला समाहरणालय पहुँचे हुए थे। डीएम कार्यालय से बाहर निकलते ही उनकी समस्याओं को सुने और जल्द निदान करने का निर्देश दिया है। बताया जाता है कि डीएम मकसूद आलम के पास कई ऐसे मामले आए थे जिनके बाद उन्हें स्थानीय बीडीओ, सीओ या फिर उस संबंधित थाना या फिर विभाग को रेफर कर दिया गया। यानी आपको बता दें कि ज़्यादातर मामले ज़मीनी से विवाद के आए हुए थे। वहीं डीएम मकसूद आलम ने कहा कि लोगों की समस्या सुनना हमारा फ़र्ज़ है और मैं चाहता हूँ कि लोगों की समस्या ज़्यादा से ज़्यादा निदान किया जा सके। Gopalganj में चल रहे इंटरमीडिएट की परीक्षा का जायजा लेने Gopalganj के जिलाधिकारी मकसूद आलम कई सेंटरों पर गए। वहाँ जाकर उन्होंने सेंटर में चल रहे परीक्षा का जायजा लिया। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि कोई भी कदाचार करते पकड़ा जाएगा उसे निष्कासित कर दिया जाएगा। ऐसे में सभी सेंटरों का जायजा लेकर उन्होंने मजिस्ट्रेट को सख्ती बरतने का आदेश दिया है। Gopalganj जिला पुलिस के द्वारा अभियोजन के अपराध नियंत्रण के तहत माह जनवरी में कुल 35 अभियुक्तों को सजा दिलवाई गई है। हत्याकांड में एक, दहेज कांड में चार, आर्म्स एक्ट मामले में एक, एनडीपीएस मामले में छः, उत्पाद अधिनियम कांड में एक, एक्सटॉर्शन मामले में पाँच, अन्य सत्रह कांडों में दिलवाया गया है सजा। क्या कुछ एसपी बता रहे हैं, सुनिए।
Gopalganj पुलिस का अपराधियों के विरुद्ध जो अभियान है वो लगातार जारी है और हम लोग अभियोजन के माध्यम से अपराध नियंत्रण का जो हमारा प्रयास है वो लगातार जारी है। और इसी क्रम में जनवरी माह में कुल सत्रह कांडों में पैंतीस अभियुक्तों को सज़ा दिलाया गया है स्पीडी ट्रायल के माध्यम से। और इसमें हत्या का एक मामला है जिसमें एक व्यक्ति को आजी, एक अपराधी को आजीवन कारावास की सज़ा दी गई है। और एनडीपीएस एक्ट में कि चार कांडों में छः अभियुक्तों को सज़ा दी गई है और आर्म्स एक्ट में एक अभियुक्त को सज़ा दिया गया है। रंगदारी के मामलों में पाँच लोगों को सज़ा दिया गया है और उत्पाद अधिनियम में शराब माफिया को नौ वर्ष की सज़ा सुनाई गई है माननीय न्यायालय के द्वारा और दहेज हत्या के कांडों में भी चार अभियुक्तों को दस वर्ष की सज़ा माननीय न्यायालय के द्वारा सुनाया गया है। अन्य मामलों में सत्रह अभियुक्तों को सज़ा दिया गया है। तो कुल मिलाकर पैंतीस अभियुक्तों को सज़ा दिलाया गया है स्पीडी ट्रायल के माध्यम से और यह प्रयास जो है अभियोजन से अपराध नियंत्रण का वो लगातार जारी रहेगा। Gopalganj पुलिस का अपराधियों के विरुद्ध जो अभियान है वो लगातार जारी है और हम लोग अभियोजन के माध्यम से अपराध नियंत्रण का जो हमारा प्रयास है।
हमारी खबरों को लगातार देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।